जय सांवरिया सेठ। आज हम राजस्थान के विश्व प्रसिद्ध सांवरिया सेठ मंदिर के दर्शन के लिए चलेंगे। भगवान सांवरिया सेठ को लोग अपने बिजनेस में पार्टनर बनाते हैं और प्रत्येक महीने में अपने मुनाफे का कुछ हिस्सा सांवरिया सेठ के दान करके आते हैं। इसीलिए लोग इन्हें सेठों का सेठ सांवरिया सेठ कहते हैं। अगर आप सांवरिया सेठ की यात्रा की प्लानिंग कर रहे हो तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाला है। इस वीडियो में हम बात करेंगे सांवरिया सेठ कैसे पहुंचे, कहां रुके, खाने पीने की क्या व्यवस्था रहेगी और सांवरिया सेठ मंदिर दर्शन की टाइमिंग क्या रहेगी। लास्ट में हम बात करेंगे सांवरिया seth Yatra में हमें कुल कितना खर्चा आएगा। जय सांवरिया सेठ। आइए दोस्तों वीडियो की शुरुआत करते हैं। सांवरिया सेठ मंदिर राजस्थान के चित्तौड़गढ़ जिले में मंडफिया गांव में स्थित है। सांवरिया सेठ मंदिर मंडफिया कैसे जाए? सबसे पहले हम बाय ट्रेन सांवरिया सेठ की यात्रा के बारे में जानकारी देते हैं। सांवरिया सेठ का सबसे नज़दीकी रेलवे स्टेशन चित्तौड़गढ़ जंक्शन है। चित्तौड़गढ़ जंक्शन से मंदिर की दूरी लगभग सैंतालीस किलोमीटर है। दूसरे रेलवे स्टेशन की बात करें तो उदयपुर रेलवे स्टेशन सांवरिया सेठ का दूसरा सबसे नज़दीकी रेलवे स्टेशन है। आप चाहो तो चित्तौड़गढ़ जंक्शन या उदयपुर जंक्शन दोनों में से किसी भी जगह आ सकते हो। चित्तौड़गढ़ और उदयपुर आने के बाद आपको सांवरिया सेठ मंडफिया मंदिर के लिए अनेक साधन मिल जाएंगे। अब हम सांवरिया सेठ मंदिर हवाई मार्ग से यात्रा की जानकारी देते हैं। सांवरिया सेठ का सबसे नज़दीकी एयरपोर्ट महाराणा प्रताप एयरपोर्ट उदयपुर में है। एयरपोर्ट से मंदिर की दूरी लगभग सत्तर किलोमीटर की है। एयरपोर्ट के बाहर से आपको टैक्सी और राजस्थान राज्य की बसें मिल जाएगी। अब हम बाय रोड सांवरिया सेठ की यात्रा के बारे में जानकारी करते हैं। आप अगर बाय रोड सांवरिया सेठ आ रहे हैं तो सबसे पहले आपको या तो उदयपुर आना होगा या चित्तौड़गढ़ आना होगा। चित्तौड़गढ़ और उदयपुर से सांवरिया सेठ मंदिर मंडफिया के लिए डायरेक्ट बसें नहीं मिलेगी, इसीलिए आपको बादसोड़ा चौराहे तक बस से आना होगा। आप चित्तौड़गढ़ और उदयपुर से बाय टैक्सी भी सांवरिया सेठ मंदिर तक जा सकते हो, जिसका लगभग आपको एक घंटे का समय लगेगा और टैक्सी आपको सांवरिया सेठ मंदिर तक पहुंचा देगी। अब हम बादसोड़ा चौराहे पर उतर गए हैं। बादसोड़ा चौराहे पर उतरने के बाद श्री सांवरिया सेठ प्राकट्य स्थल मंदिर बना हुआ है। आप पहले यहाँ दर्शन कीजिए और यहाँ दर्शन करने के बाद मंडफिया में सांवरिया सेठ के मुख्य मंदिर के दर्शन करेंगे।
आइए दोस्तों, अब हम श्री सांवरिया सेठ प्राकट्य स्थल के मंदिर पर दर्शन के लिए चलते हैं। जय सांवरिया सेठ। इस मंदिर में दर्शन के लिए लगभग आपको 15 से 20 मिनट का समय लगेगा। वहीं हम दर्शन के टाइमिंग की बात करें तो प्रातः पाँच बजे से 12 बजे तक दर्शन खुले रहते हैं और दोपहर दो बजे से रात्रि 11 बजे तक दर्शन खुले रहते हैं। बहुत ही सुंदर मंदिर बना हुआ है, जिसमें बहुत ही शानदार कांच की नक्काशी बनी हुई है। इस मंदिर के बाहर बहुत सारे देवी देवताओं के मूर्तियां लगी हुई है, आप इनके भी दर्शन कीजिए। मंदिर के ठीक सामने बजरंगबली का मंदिर भी बना हुआ है, आप वहां भी दर्शन कीजिए। बादसोड़ा चौराहे पर बने हुए श्री सांवरिया सेठ प्राकट्य स्थल मंदिर के दर्शन के बाद हम मुख्य मंदिर की ओर चलते हैं। बादसोड़ा चौराहे से आपको प्रत्येक पंद्रह मिनट में ऑटो मिल जाएंगे जो आपको सांवरिया सेठ मंदिर तक छोड़ देंगे। ऑटो के किराए की बात करें तो लगभग आपसे पंद्रह से बीस रुपये प्रति व्यक्ति लेंगे। आइए दोस्तों, अब हम सांवरिया सेठ मंडफिया के मंदिर में चलते हैं। सांवरिया सेठ मंदिर पहुंचने के बाद सबसे पहले हमें रूम बुक करवाना है। आप चाहो तो बादसोड़ा चौराहे पे भी रूम बुक करवा सकते हो और आप चाहो तो मंडफिया में भी रूम बुक करवा सकते हो। बादसोड़ा चौराहे पर मंदिर ट्रस्ट की ओर से श्री सांवरिया धाम डोरमेट्री और धर्मशाला की सुविधा आपको उपलब्ध है, जिसकी दरों की बात करें तो डबल बेड पाँच सौ रुपये में, फोर बेडरूम हज़ार रुपये में और प्रति हॉल हज़ार रुपये में आपको मिल जाएगा। वहाँ आपको सोलह बेड की डोरमेट्री भी उपलब्ध है, जिसमें प्रति बेड आपको दो सौ रुपये देने होंगे। और आप चाहो तो प्राइवेट होटलों में भी रुक सकते हो, जिनके किराए की बात करें तो लगभग पाँच सौ रुपये में आपको नॉन एसी रूम मिल जाएंगे। अब हम मंडफिया में रुकने की बात करें तो यह आपको सांवरिया सेठ मंदिर ट्रस्ट की ओर से रुकने के ढेरों ऑप्शन है, जिनकी जानकारी आपके स्क्रीन पर आ रही है। यह आपको डोरमेट्री बीस रुपये में और रूम पचास रुपये से लेकर हज़ार रुपये तक मिल जाएंगे। अगर आप प्राइवेट होटल में रुकना चाहते हो तो यहाँ आपको पाँच सौ रुपये से हज़ार रुपये में बहुत बढ़िया होटलें मिल जाएगी। दोस्तों, अगर आप चित्तौड़गढ़ में स्टे बनाना चाहते हो तो मंदिर ट्रस्ट की ओर से संचालित श्री सांवरिया जी विश्रांति गृह में रुक सकते हो। यहाँ non AC room, AC room और डोरमेट्री की सुविधा उपलब्ध है। अधिक जानकारी के लिए सांवरिया सेठ जी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जा सकते हो। वेबसाइट आपकी स्क्रीन पर आ रही है। अब हम भोजन की बात करते हैं। बादसोड़ा चौराहे पर बने हुए सांवरिया सेठ मंदिर ट्रस्ट के जस्ट बगल में आपको निःशुल्क भोजन प्रसादालय की सुविधा उपलब्ध है। यहाँ आप निःशुल्क भोजन प्राप्त कर सकते हो। वहीं अगर हम मंडफिया में भोजन की बात करें तो मंदिर ट्रस्ट द्वारा संचालित यशोदा विहार में आपको मंदिर ट्रस्ट की ओर से संचालित भोजन मिल जाएगा, जिसकी दर की बात करें तो तीस रुपये में आपको स्वादिष्ट भोजन मिल जाएगा। आइए दोस्तों, हम सांवरिया जी मंदिर ट्रस्ट द्वारा संचालित भोजनालय में भोजन करते हैं।
अब हम मंदिर में दर्शन के लिए चलेंगे। दोस्तों, यहाँ मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूँ, मंदिर में किसी भी प्रकार की पूजन सामग्री ले जाना पूर्णतः प्रतिबंधित है, इसीलिए दर्शन करते समय कोई भी पूजन सामग्री साथ में नहीं ले जाए। मंदिर में आने वाले श्रद्धालुओं के लिए मंदिर ट्रस्ट की ओर से निःशुल्क पार्किंग सुविधा है। पार्किंग से कुछ दूरी पर सांवरिया सेठ मंदिर का प्रवेश द्वार बना हुआ है। प्रवेश द्वार पर आपको जूते चप्पल उतारने का स्टैंड बना हुआ है, वहाँ आप जूते चप्पल उतार के मंदिर में दर्शन के लिए आगे बढ़ेंगे। मंदिर में दर्शन के लिए लगने वाले समय की बात करें तो रविवार, अमावस्या, एकादशी और पूर्णिमा के अलावा मंदिर में लगभग पंद्रह से बीस मिनट में दर्शन हो जाएंगे। वहीं पर्व के दिनों में दर्शन में एक से दो घंटों का समय लग जाता है। मंदिर में अत्यधिक भीड़ के कारण चोरों से सावधान रहे। मंदिर में वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी पूर्णतः वर्जित है, लेकिन आप मोबाइल साथ में ले जा सकते हो। अब हम मंदिर में दर्शन की टाइमिंग की बात करें तो मंदिर सुबह पाँच बजे से बारह बजे तक एवं दोपहर ढाई बजे से रात्रि ग्यारह बजे तक दर्शनों के लिए खुला रहता है। दोस्तों, सांवरिया सेठ के जयकारे लगाते हुए हम मंदिर में दर्शन करते हैं। जय सांवरिया सेठ। मंदिर में दर्शन के बाद आप श्री सांवरिया सेठ मंदिर द्वारा संचालित बाल भोग प्रसाद खरीद सकते हो, जो आपको यशोदा विहार विश्रांति गृह के बाहर से एवं भादसोड़ा चौराहे पर बने सांवरिया सेठ मंदिर से प्राप्त कर सकते हो। भोग प्रसाद की रेट की बात करें तो लड्डू चालीस रुपये प्रति नंग, मठड़ी तीस रुपये प्रति नंग और सागर दो सौ पचास रुपये प्रति नंग और मैसूर पाक सौ रुपये प्रति नंग के हिसाब से आपको मिल जाएगी। दोस्तों, लगभग दस लाख व्यक्ति प्रति महीने सांवरिया सेठ मंदिर के दर्शन के लिए आते हैं। अगर आप सांवरिया सेठ के दर्शन के बाद शॉपिंग करना चाहते हो तो मंदिर के बाहर बने बाजार से शॉपिंग कर सकते हैं। लास्ट में हम सांवरिया जी यात्रा में होने वाले कुल खर्च की बात करें तो उदयपुर या चित्तौड़गढ़ से सांवरिया जी आ रहे हो और एक नाइट का स्टे बना रहे हो तो आपको यहाँ कुल खर्चा लगभग पाँच सौ से हज़ार रुपये प्रति व्यक्ति आता है। इसमें किसी भी प्रकार की शॉपिंग शामिल नहीं है। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय सांवरिया सेठ।